और क्या कहना चाहेंगे?
अ, मेरा नाम मोहम्मद ज़फ़र है, मैं आम आदमी पार्टी से ज़िला महासचिव हूँ।
क्या कहना चाहेंगे?
आगामी बकरीद के त्यौहार पर मैं बिजली विभाग से ये मांग करता हूँ कि बिजली को सुचारू रूप से चलाया जाए, जो लगातार लंबे लंबे शटडाउन लिए जा रहे हैं इस भीषण गर्मी के अंदर, तो उन शटडाउन पर कंट्रोल किया जाए और बिजली को 24 घंटे शहर को दिया जाए।
भीषण गर्मी में।
त्योहारों को देखते हुए भी इस आगामी त्योहारों में भी 24 घंटे बिजली की मैं मांग करता हूँ। देखिएगा, जिस तरीके से आप रामपुर के अंदर देख रहे हैं, सफाई का माहौल पहले के मुकाबले बहुत ज़्यादा बेहतर है। मैं पब्लिक से भी अपील करूँगा कि बकरीद के त्यौहार पर इस त्यौहार को हर्षोल्लास के साथ मनाया जाए, आपसी भाईचारे के साथ इस त्यौहार को मनाया जाए और साफ़ सफाई का ख़ास ख्याल रखा जाए। साथ ही साथ मैं अधिशासी अधिकारी से ये मांग करता हूँ कि शहर के तैंतालीस तैंतालीस वार्डों के अंदर सफाई को नियमित रूप से कराया जाए।
अगर आप हैं बारहवीं पास या हैं ग्रेजुएट तो कोई ऐसा कोर्स करें जिससे मिल सके आपको नौकरी। इसके लिए आज ही ज्वाइन कीजिए M I M T institute Shaukat Ali road near H D F C bank Rampur.
वहाँ पर बीच बीच में अधिशासी अधिकारी खुद जा कर के चेक करें और एक टीम बनाई जाए जिससे कि सफाई व्यवस्था को सुधारा जाए। वो अचानक जा कर के निरीक्षण करें वार्डों के अंदर के कहाँ पर किस तरह की सफाई चल रही है, जिससे कि हम सफाई को कंट्रोल कर सकें। क्योंकि जो ये त्यौहार आ रहा है बकरा ईद का, इस त्यौहार पर बहुत ज़्यादा सफाई की ज़रूरत है। देखने में आपको भी दिखाई दे रहा होगा इस वक्त आपके माध्यम से आपने भी दिखाया है, जैसे शहर के अंदर नालों की सफाई बेहतरीन तरीके से चल रही है और हमें भी इस बात की उम्मीद है कि इस बार इंशाअल्लाह जो बारिश का पानी है वो घरों में लोगों के नहीं घुसेगा। ऐसी सफाई देखने को आपको नहीं मिली होगी। लगातार शहर के अंदर पुलियाँ जो टूटी हुई थी पुलियाँ बनवाई जा रही हैं। आप मेरे वार्ड के अंदर भी जाकर देखेंगे तो लगभग हमने तीन पुलियाँ वहाँ पर बनवा, दो पुलियाँ हमारी कंप्लीट हो चुकी है, तीसरी पुलिया हमारी बनाई जा रही है। तो काम तो लगातार चल रहा है, लेकिन बस आप, अपील मेरी आवाम से है कि साफ़ सफाई का ख्याल नगर पालिका के कर्मचारियों के साथ साथ आपका भी एक दायित्व बनता है कि बड़े नालों के अंदर जो कचरा आप फेंक देते हैं उसको रोकें। घर पर आपके डस्टबिन लगी हुई है आसपास के एरिया में, कूड़े वाला आपके घर पर कूड़ा लेने के लिए आ रहा है, टेंपू आपके यहाँ पर आ रहा है, ट्रॉली वाले आपके एरिया के अंदर आ रहे हैं, तो कूड़े को जो है नालों में ना फेंका जाए, प्लास्टिक पॉलीथीन का इस्तेमाल कम से ना बंद कर दिया जाए, ना किया जाए, जिससे कि साफ़ सफाई बनाए रखना जितनी जिम्मेदारी नगर पालिका की इतनी जिम्मेदारी इस आवाम की और हमारी आपकी भी। अ, मुझे ये उम्मीद है कि बिजली विभाग इस पर एक्शन लेंगे और 24 घंटे जो रामपुर को बिजली मिलनी चाहिए थी उसको मिल, वो रामपुर को दी जाएगी। साथ ही साथ जो फॉल्ट हो रहे हैं, जो शटडाउन लंबे लंबे जा रहे हैं, उस पर भी कंट्रोल किया जाएगा।